Hello Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि NEET का Result आने के बाद आपको क्या-क्या करना होता है। तो इस वीडियो के बाद आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले आपको देखना होता है कि क्या आप एलिजिबल हैं। यदि आप एलिजिबल हैं NEET की काउंसलिंग के लिए तो आगे आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। तो आप एलिजिबल हैं या नहीं, उसके लिए आप NEET की कट ऑफ देख सकते हैं। इसके लिए हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें हम बताया है कि आपको कितने नंबर पर एडमिशन मिल सकता है। यदि आपके उतने नंबर हैं तो ही आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए, अदरवाइज आपको नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं कि आपको काउंसलिंग के लिए क्या-क्या करना होता है। तो देखिए, यहाँ पे आपको चार स्टेप फॉलो करने होते हैं। नंबर वन, रजिस्ट्रेशन। आपको सबसे पहले काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है। नंबर टू, फीस पेमेंट। आपको काउंसलिंग के लिए फीस पेमेंट करना होता है। नंबर थ्री, चॉइस फिलिंग। तो नंबर थ्री पे आती है चॉइस फिलिंग, जिसमें आप जो आपको कॉलेज चाहिए उसके लिए आप चॉइस फिलिंग करते हैं। एंड लास्ट स्टेप है सीट अलॉटमेंट, यानी कि आपको जिस कॉलेज में एडमिशन मिला है उसमें जाके आपको सीट अलॉट करानी होती है, यानी कि एडमिशन लेना होता है। तो इस तरह से आपको ये चारों स्टेप फॉलो करने होते हैं। तो इनकी हम बारी-बारी बात करेंगे। तो देखिए, NEET के Result आने के सात से आठ दिन बाद एमसीसी की वेबसाइट पर NEET की काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता है। इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, इसे आप अपने घर पे भी कर सकते हैं। बस आपको पता होना चाहिए कि इसे कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में या अपने लैपटॉप में टाइप करना होता है W W W dot M C C dot N I C dot in. तो ये एम सी सी की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो देखिए, आपके सामने एक वेबसाइट खुल जाएगी जहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, PG medical counselling, UG medical counselling and super counselling. आपको यूजी मेडिकल काउंसलिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जहां पे आपके NEET के सभी प्रोसेस होंगे, यानी कि आपकी काउंसलिंग के सारे प्रोसेस यहीं पे होंगे। और यहाँ पे आपको काउंसलिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, जैसे कि यहाँ पे काउंसलिंग शेड्यूल भी मिल जाएगा आपको, कॉलेज की डिटेल्स मिल जाएगी एंड सीट मैट्रिक्स भी मिल जाएगा। तो आपको ये सब चेक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी और यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर फिल करना होगा, एप्लीकेशन नंबर फिल करना होगा, कैंडिडेट नेम फिल करना होगा, मदर नेम फिल करना होगा, date of birth, mobile number, email ID and security pin जो कि आपको नीचे दिया होगा, इसे आपको फिल कर देना होगा और सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करते ही आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना roll number and password fill करना है और सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपना फ़ीस पेमेंट करना होता है। तो किसके लिए कितनी फ़ीस लगती है वो भी हम आपको बता देते हैं। तो देखिए, यहाँ पे आपको दो तरह की फ़ीस पे करनी होती है। एक फ़ीस आपकी होती है नॉन रिफंडेबल, यानी कि ऐसी फ़ीस जो कि एक बार आप जमा कर देते हैं तो आपको वापस नहीं होती है, तो इसे हम कहते हैं नॉन रिफंडेबल registration fees.
तो देखिए, इसमें भी आपकी दो कैटेगरीज होती हैं। एक होती है ऑल इंडिया कोटा की 15 परसेंट सीट्स के लिए एंड एक होती है डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए। तो यदि आप ऑल इंडिया कोटा की सीट्स के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको वन थाउज़ेंड रुपीज़ पे करनी होती है। और यदि आप डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ पे करने होते हैं। और यदि आप S C S T O B C या पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से हैं तो आपको पाँच सौ रुपये ऑल इंडिया के लिए एंड डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए पाँच हज़ार रुपये पे करने होते हैं। तो ये सभी फीस आपकी नॉन रिफंडेबल होती है, यानी कि आपको ये वापस नहीं की जाती है। अब आते हैं रिफंडेबल ट्यूशन फीस के ऊपर। तो देखिए, ये रिफंडेबल फीस होती है, यानी कि ये आपको वापस हो जाती है यदि आप एडमिशन नहीं लेते हैं। तो इसमें भी दो कैटेगरीज होती है, fifteen percent all India quota and deemed universities. Fifteen percent all India quota के लिए जनरल कैटेगरी की फीस है टेन थाउजेंड रुपीज़, जबकि डीम्ड कॉलेज के लिए फीस है आपकी दो लाख रुपए। आपको दो लाख रुपए जमा करने होते हैं। यदि आपको एडमिशन मिल जाता है तो आपकी फीस में से ये कट जाते हैं, यदि आपको एडमिशन नहीं मिलता है तो ये आपको वापस हो जाते हैं। S C S T O B C P W D के लिए फीस है ऑल इंडिया कोटा के लिए पाँच हज़ार एंड डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए दो लाख। फीस पेमेंट के बाद थर्ड स्टेप होता है चॉइस फिलिंग। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, इससे आपको बहुत ही सावधानी से फिल करना होता है। आपको देखना होता है कि आपको सबसे पहले कौन सा कॉलेज रखना है और उसके बाद कौन सा कॉलेज रखना है। तो इसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे क्योंकि इसमें कई बार गलती हो जाती है और हमें कॉलेज मिलते मिलते रह जाता है। अब बात कर लेते हैं कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स काउंसलिंग के लिए चाहिए होते हैं। तो देखिए, ये डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि आपको काउंसलिंग के लिए चाहिए होते हैं, इसलिए आपको ये डॉक्यूमेंट्स अपने पास ज़रूर रखने हैं। तो पहला है admit card of exam issued by NTA। आपके पास एक एडमिट कार्ड होना चाहिए। रिजल्ट रैंक लेटर, आपके पास एक रिजल्ट होना चाहिए। बर्थ सर्टिफिकेट, आपके पास आपका बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए। बर्थ सर्टिफिकेट के रूप में आप अपना टेंथ का सर्टिफिकेट यूज़ कर सकते हैं। आपके पास ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट होना चाहिए और ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट भी होनी चाहिए। और आपके पास एट पासपोर्ट साइज़ के फोटोग्राफ होने चाहिए जो कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म में लगाए थे, बिल्कुल वैसे ही। और आपके पास प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर होना चाहिए जो कि आपको ऑनलाइन मिलेगा। जब आप काउंसलिंग करेंगे, चॉइस फिलिंग करेंगे, उसके बाद आपको एक अलॉटमेंट लेटर मिलता है जो कि आपको कॉलेज में लेके जाना होता है। एंड इसके अलावा आपके पास एक प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी होना चाहिए। आपके पास एक आईडी कार्ड होना चाहिए। आईडी कार्ड के रूप में आप आधार कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो candidates S C S T category से हैं उन्हें उनके पास एस सी एस टी का सर्टिफिकेट रखना है। जो ओ बी सी से है उनके पास ओ बी सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए और जो पी एच है उनके पास डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसलिए आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। यदि आपके पास इनमें से कोई डॉक्यूमेंट नहीं होता है तो आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाता है। और इस अगली वीडियो में हम देखेंगे चॉइस फिलिंग, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। उसमें हर साल कई सारे स्टूडेंट्स गलती कर देते हैं। आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन सा कॉलेज ऊपर रखना है और कौन सा कॉलेज नीचे रखना है।
क्योंकि कई बार अच्छे मार्क्स होते हुए भी हमें कॉलेज नहीं मिल पाता है, इसलिए आपको इसे अच्छे से देख लेना है। तो उस पर हम जल्द ही वीडियो अपलोड करेंगे। Thank you.